हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? Welcome back in our new video. So guys, आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं हमारे OB38 के अपडेट के बारे में कि गाइज जो हमारा OB38 का अपडेट आने वाला है उसमें हम लोगों को क्या क्या न्यू न्यू चीजें देखने को मिलेगी। गाइज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को अपना जो न्यू मिस्ट्री कैरेक्टर आने वाले उसकी एबिलिटी के बारे में बताने वाला हूँ। साथ ही में गाइज हम लोग बात करेंगे हमारे गेम के अंदर आने वाले कुछ न्यू वेब इवेंट के बारे में, जिसमें गाइज आप सभी लोगों को काफी कमाल कमाल के जो बंडल्स है वो देखने को मिलने वाले हैं। एंड गाइज प्लस हम लोग बात करने वाले हैं हमारे गेम के ऊपर जो दो न्यू इवो गन्स आने वाली है, जो कि गाइज है अपनी Evo Thompson and Evo G तो गाइज उन दोनों गन का भी रिव्यू मैं आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। हाँ गाइज इसी वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को वो दोनों गन का रिव्यू बताने वाला हूँ, तो वीडियो गाइज आप लोग जरूर से लास्ट तक देख लेना एंड वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप लोग स्किप करके देखोगे तो यार आप लोगों को मतलब देखने में मजा नहीं आएगा। तो वीडियो को गाइज आप लोग बिना स्किप करे पूरा देख ले एंड वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर अगर आप लोग न्यू आए तो सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ में बाजू वाला जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस करके ऑल पे सेट जरूर कर देना। सो गाइज चलिए अभी आप लोगों का बिल्कुल ही टाइम वेस्ट ना करते हुए let's begin.
आइए देखते हैं, मजा आएगा। <laughs> ये।
तो गाइस स्टार्टिंग में हम लोग बात कर लेते हैं हमारे न्यू कैरेक्टर की। तो गाइस उसका जो अभी नाम है वो कुछ रिवील नहीं किया गया है, लेकिन हाँ गाइस उसका जो एबिलिटी है वो रिवील हो चुका है। सो गाइस इसकी एबिलिटी का नाम रहने वाला है शेप स्प्लिटर। तो गाइस आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं आप लोगों को कैरेक्टर का जो एबिलिटी है वो करके दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो गाइस आप लोग जैसे कैरेक्टर का यूज करोगे ना तो आप लोगों को यहाँ पर ये एक्टिव स्किल वाला कैरेक्टर है। जैसे गाइस हम लोग हर एक्टिव स्किल के कैरेक्टर का यूज करते हैं तो वहां पर आप लोगों को उसका जो मतलब क्या बोलते हैं एक्टिव स्किल का आप लोगों को जो लोगो है वो देखने को मिल जाता है, मार्क देखने को मिल जाता है। सो इसमें भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। एंड इसमें गाइस आप लोग कर सकते हो अपने कैरेक्टर को जहां कहीं भी आप लोग करना चाहते हो टेलीपोर्ट कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आप लोग वीडियो देख ही रहे हो। तो गाइस इस तरीके से अपना जो न्यू कैरेक्टर है वो वर्क करने वाला है। एंड गाइस ये जो कैरेक्टर है उसका स्किल रहेगा एक्टिव स्किल। तो गाइस इस तरीके से अपना जो न्यू कैरेक्टर है उसका आप लोगों को जो एबिलिटी है वो देखने को मिलेगा। तो कैसा लगा आप लोगों को एबिलिटी मुझे आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। एंड गाइस अगर आप लोगों को एनिमी का ये जो सफेद शेडो है वो देखने को मिलता है तो आप लोग उसको फोड़ भी सकते हो। अगर आप लोग फोड़ दोगे तो वो बंदा है वो टेलीपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से गाइस अपना जो न्यू कैरेक्टर है वो वर्क करने वाला है। एंड इस, एंड इसकी स्किल का नाम रहेगा शेप स्प्लिटर। तो गाइस कैरेक्टर आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताना। उसके बाद में गाइस हम लोग बात करें हमारे गेम के ऊपर आने वाले कुछ ऐसे बंडल की जो कि गाइस आप लोगों को काफी कमाल के जो वेब इवेंट के अंदर देखने को मिलेंगे। सो गाइस बंडल आप सभी लोग यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, काफी कमाल कमाल के जो आप लोगों को बंडल्स है वो देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर गाइस आप लोग जो बंडल देख रहे हो ना, ये सारे के सारे बंडल अपने रहने वाले समुराई के थीम पर। जी हाँ दोस्तों, समुराई के थीम पर ये सारे के सारे जो बंडल है आप लोग स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे हो, ये आप लोगों को समुराई के थीम पर देखने को मिलेंगे। एंड गाइस ये जो सारे बंडल है ना, गाइस ये जो सारे बंडल है ना वो आप लोगों को डेंशो के अंदर शो हो जाएंगे। जैसे गाइस आप सभी लोगों को पता होगा कि कुछ समय पहले अपने गेम के ऊपर एक इवेंट आया था समुराई का, उसमें गाइज वो जो बंडल थे वो दोनों के दोनों वो दोनों के दोनों अपने डेंशो सिस्टम के अंदर ऐड हो गए। तो सेम टू सेम गाइज वैसे ही ये सारे जो बंडल आप लोग देख रहे हो ना, ये भी आप लोगों को वेब इवेंट के अंदर देखने को मिलेंगे, लेकिन ये भी सारे बंडल जो हो गए वो आप लोगों को अपने डेंशो के अंदर यहाँ पर आप लोगों को नजर आने वाले हैं। एंड हाँ गाइज आप लोगों का जो सकुरा बंडल है ना वो भी आप लोगों को डेंशो के अंदर शो होगा, क्योंकि वो भी अपना क्योंकि वो भी अपना समुराई बंडल ही कहलाता है। तो गाइज ये सारे बंडल अपने अपकमिंग रहने वाले हैं, जो कि आप लोगों को OB38 के अपडेट के ऊपर अपने गेम के अंदर नजर आने वाले हैं। उसके बाद में गाइज हम लोग बात करें हमारे गेम के अंदर आने वाले कुछ इमोट की, तो गाइज पीएनजी मेरा हाथ लगी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो तीन इमोट आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। एंड गाइज ये जो इमोट है इसका रिव्यू अगर मेरे पास आ जाता है तो मैं आप लोगों को जरूर से आने वाली वीडियो के अंदर बता दूंगा, लेकिन अभी पीएनजी ही निकला है तो मैं सिर्फ आप लोगों को पीएनजी ही बता सकता हूँ, उसके लिए आप लोगों से सॉरी चाहता हूँ। लेकिन गाइज आप लोग देख सकते हो पीएनजी से आप लोगों को थोड़ा बहुत तो इमोट का अंदाजा आ ही जाएगा। तो गाइज इस टाइप के अपने तीन न्यू इमोट रहने वाले हैं। उसके बाद में गाइज चलो मैं आप लोगों को OB38 के अपडेट में आने वाले कुछ बंडल भी दिखा देता हूँ।
चलो।
सबसे पहले गाइज हम लोग फीमेल के बंडल देख लेते हैं, क्योंकि लेडीज फर्स्ट होती है। <laughs> सो गाइज आठ बंडल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, आप लोग देख सकते हो ये सारे के सारे फीमेल के बंडल है। एंड गाइज ये जो सारे बंडल आप लोग स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे हो ना, इसका रिव्यू अगर मेरे को मिल जाता है ना तो मैं आप लोगों को जरूर से आने वाली वीडियो के अंदर बता दूंगा, लेकिन अभी तो सिर्फ इसका पिक्चर ही मेरे हाथ लगा है तो मैं आप लोगों को पिक्चर ही दिखा सकता हूँ। तो आठ बंडल आप लोगों को यहाँ पर नजर आने वाले हैं। एंड गाइज ये जो सारे बंडल है वो आप लोगों को OB38 के अपडेट के अंदर अपने गेम के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। सो आप लोगों को फीमेल के बंडल में से कौन सा बंडल पसंद आया आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। Then guys हम लोग बात करें मेल बंडल की, तो गाइज उसमें भी आप लोगों को आठ बंडल यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन इसमें जो समूरा लेकिन इसमें जो सकुरा बंडल है वो ऐड नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी आ चुका है अपने गेम के ऊपर। तो गाइस इस टाइप के अपने 16 बंडल रहने वाले हैं, आठ मेल के एंड आठ फीमेल के। तो गाइस आप लोगों को मेल के बंडल पसंद आए या फिर फीमेल के बंडल पसंद आए, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड गाइस मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों को कौन सा बंडल है वो सबसे ज्यादा पसंद आया। एंड बात रही बंडल की फुल रिव्यू की, तो मैं आप लोगों को अपकमिंग जो वीडियो रहेगी उसमें जरूर से बता दूंगा। अब गाइस अगर आप लोग व्हाइट ट्रिपल फोर के फैन हो तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी यहाँ पर गुड न्यूज निकल कर आ रही है। आप लोगों को मैंने जो मेल के बंडल दिखाया है उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोगों को एक बनी बंडल भी देखने को मिला है ब्लैक कलर का। तो गाइस वो जो बंडल है वो स्पेशली डिजाइन किया गया है अपने व्हाइट ट्रिपल फोर के लिए, क्योंकि आप सभी लोगों को पता होगा कि व्हाइट ट्रिपल फोर है वो ग्लिच फाइल यूज करके वो जो बंडल है उसको पहनता है। तो गाइस यहाँ पर गरेना ने डिसाइड किया है कि व्हाइट ट्रिपल फोर के साथ कोलाब्रेशन करेंगे। पहले तो हम लोगों को रॉक एफएफ के साथ कोलाब्रेशन देखने को मिला, then guys हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलने वाला है व्हाइट ट्रिपल फोर के साथ कोलाब्रेशन। हाँ गाइस व्हाइट ट्रिपल फोर के साथ आप लोगों को कोलाब्रेशन देखने को मिलेगा एंड उसमें आप लोगों को स्पेशली जो ब्लैक बनी बंडल है वो देखने को मिलेगा, जो कि गाइस आप लोगों को किसी भी इवेंट के अंदर देखने को मिल सकता है। लेकिन गाइस अभी अपने इंडिया सर्वर के ऊपर रूक एफएफ का भी जो बंडल है वो नहीं आया है। मैं आप लोगों को रिव्यू करा चुका हूँ पहले भी, आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो रिव्यू।
इस टाइप का जो अपना जो फायर बंडल है वो आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं। पर्सनली गाइस मैंने आप लोगों को बोला था कि मुझे ये बंडल काफी पसंद है, तो भाई मैं आपको रिव्यू दिखाने से अपने आप को रोक ही नहीं पाया, इसलिए मैं आप लोगों को रिव्यू दिखा रहा हूँ। तो गाइस पर्सनली ये बंडल मुझे काफी अच्छा लगा। एंड गाइस बात रही है अपने व्हाइट ट्रिपल फोर की बंडल की, तो उसका भी रिव्यू मेरे हाथ जैसे ही लग जाएगा तो मैं आप लोगों को वीडियो के अंदर बता दूंगा। लेकिन अभी तो आप लोग ऐसा मतलब जान लो कि व्हाइट ट्रिपल फोर के साथ कोलैबोरेशन आने वाला है OB38 के अपडेट में। एंड गाइस उसके थीम पर आप लोगों को जो ब्लैक बनी बंडल है वो देखने को मिलने वाला है। तो कौन कौन एक्साइटेड है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब गाइस यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं हमारे गेम के अंदर आने वाले न्यू कैरेक्टर की।
One hour later.
तो गाइस मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि गेम के अंदर जो कैक्टस पेट है वो आने वाला है। तो अपना जो न्यू पेट है वो किस टाइप का रहने वाला है एंड उसकी स्किल आप लोगों को किस टाइप की देखने को मिलेगी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। सो गाइस आप लोग देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर आप लोगों के सामने ये जो पेट है वो रहने वाला है गाइस अपना न्यू पेट। एंड गाइस इसकी जो स्किल है वो रहने वाली है कि आप लोगों को सौ ईपी देगा। हाँ गाइस ईपी आप लोगों को यहाँ पर इंस्टेंट ही मिल जाएगी एंड सौ ईपी ही आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी। तो गाइस इस टाइप की अपना जो न्यू पेट है वो रहने वाला है जिसका नाम रहेगा कैक्टस। तो ये जो अपना न्यू पेट है वो आप लोगों को नेक्स्ट अपडेट अपना आएगा OB38 का, उसमें आप लोगों को नजर आने वाला है। तो पेट आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट में बताना। गाइस मुझे तो पर्सनली बताओ तो एकदम बकवास लगा भाई, कैक्टस कौन पालता है बताओ आप लोग, आपके घर में है कैक्टस? आप लोग मुझे बताना कमेंट करके भाई कैक्टस कौन पालता है। पेट का नाम क्या होता है, पेट का मतलब क्या होता है भाई? हम लोग किसी पालतू प्राणी को पालते अपने घर के ऊपर, उसको पेट बोलते हैं। लेकिन भाई यहाँ पर घराने वाले ने तो कैक्टस दे दिया यार, मतलब ये मतलब क्या हद है भाई, क्या बोलूं मैं।
भाई मैं तो टूट गया, सच बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, बेकार है बिल्कुल भाई, मैं तो टूट गया। और मेरा इतने टूटने के बाद भी तुमने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करी ना तो भगवान तुमको भी तोड़ेंगे। <laughs> चल हट।
अब गाइस चलिए हम लोग बात कर लेते हैं हमारी वीडियो की लास्ट अपडेट की, जो कि रहने वाले गाइस अपनी दो न्यू इवो गन। पहली मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इवो थॉमसन। तो गाइस आप लोग देख सकते हो आप लोगों को कुछ इस टाइप की जो इवो थॉमसन है वो नजर आने वाली है। अभी गाइस पूरी तरीके से रेडी नहीं हुआ है ये थॉमसन, तो मैं आप लोगों को सिर्फ इसका वीएफएक्स ही दिखा सकता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप की अपनी जो इवो थॉमसन है वो रहने वाली है। एंड गाइस इसका नाम रहेगा गारगोइले, ऐसा कुछ नाम है इसका। एंड ये जो गारगोइले है ना वो गाइस कुछ मॉन्स्टर टाइप का है। अगर आप लोगों को फुल डिटेल में इसके बारे में जानना है तो आप लोगों को विकीपीडिया मिल जाएगी, गूगल पर आप लोग सर्च करके देख सकते हो। बाहर के कंट्रीज में गाइज दीवार के ऊपर या फिर किसी भी मतलब मॉन्स्टर है इस टाइप का, तो मॉन्स्टर के थीम पर आप लोगों की जो ईवो थॉमसन है वो यहाँ पर आप लोगों को नजर आने वाले हैं। एंड गाइज इसका जो कलर रहेगा वो रेड कलर का रहेगा। सो गाइज आप लोग देख सकते हो, अगर आप लोग गूगल पर जाकर सर्च करोगे ना गारगोइले ऐसा कुछ नाम है इसका, मैं ठीक से प्रोनाउंस भी नहीं कर पा रहा क्योंकि मेरी इंग्लिश वीक है। भाई हंसने की बात नहीं है भाई, इंडिया में तो हर किसी की इंग्लिश वीक होती है।
<laughs> अरे मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो गाइज इस टाइप की अपनी जो न्यू ईवो थॉम्सन है वो रहने वाली है। एंड गाइज आप लोगों को कैसे लगी ये ईवो थॉम्सन, आप लोग मुझे कमेंट में बताना। अभी तो अच्छी नहीं लगी होगी, ऑब्वियसली बात है, अभी तो अच्छी नहीं लगी होगी, लेकिन हाँ रिव्यू आ जाएगा तभी आप लोगों को पसंद आने वाली है।
नहीं।
लेकिन गाइज अगर आप लोग देखोगे ना गूगल पर जाकर ये मॉन्स्टर के बारे में सर्च करोगे ना तो आप लोगों को उसका एक पिक देखने को मिलेगा, मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो गाइज आप लोग देख लेना, मॉन्स्टर है ना वो काफी यहाँ पर डरावना लग रहा है। एंड गाइज मुझे पर्सनली बताऊँ तो काफी अच्छा लगा ये वाला ड्रैगन। तो गाइज इसी का आप लोगों को जो मतलब थीम है ना वो इस ईवो थॉम्सन के ऊपर नजर आने वाला है। लेकिन आप लोग चिंता मत करो, जैसे इसका फुल रिव्यू मेरे हाथ लग जाएगा सो मैं आप लोगों को तुरंत से ही बता दूंगा। अब गाइस चलिए हम लोग बात कर लेते हैं सेकंड ईवो गन की, जो कि रहने वाले गाइस अपनी जी एटी।
अच्छा।
जी हाँ गाइस, जी एटी की भी आप लोगों को जो ईवो गन है वो नेक्स्ट अपडेट के अंदर नजर आने वाली है। सो गाइस रिव्यू आप सभी लोग यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। थॉम्सन की तरह इसका भी फुल रिव्यू है वो अभी नहीं निकला है, सिर्फ आप लोगों को इसके ऊपर वी एफ एक्स है वो देखने को मिल जाता है। तो गाइस लेवल के हिसाब से भी आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हो, आप लोगों को जो जी एटी की ईवो गन है वो कुछ इस टाइप की नजर आने वाली है। एंड गाइस इसके अंदर आप लोगों को डायमंड टाइप का कुछ इफेक्ट है वो नजर आ रहा है। तो गाइस मेरे को लगता है कि ये कुछ अपनी डायमंड के थीम पर होने वाली है, मतलब आप लोगों को आ, उसके ऊपर जो डायमंड का इफेक्ट है वो नजर आ सकता है। अभी गाइस इसमें भी मैं आप लोगों को अपना पर्सनल ओपिनियन शेयर कर रहा हूँ। गाइस लुक में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन आने वाली वीडियो के अंदर तो मैं आप लोगों को इसका फुल रिव्यू मिल जाएगा तो बताने वाला हूँ। लेकिन आप लोग जितना रेडी हुआ है ना रिव्यू उतना आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हो। जी एटी का आप लोगों को कुछ इस टाइप का जो ईवो गन है वो अपने गेम के अंदर नजर आने वाला है। तो गाइज आप लोगों को कौन सी ईवो गन बेस्ट लगी, जी एटी या फिर अपनी थॉम्सन, आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अभी गाइज अपनी गेम के ऊपर दो ईवो गन पेंडिंग पड़ी है, एक तो अपनी ईवोस का टू पॉइंट ओ एंड अपनी एक ईवो एस एटी, तो वो पहले आने वाली है। उसके बाद में आप लोगों को ये जो दोनों ईवो गन है वो नजर आ सकती है, क्योंकि गाइज अभी ये जो दोनों गन है वो पूरी तरीके से रेडी नहीं हुई है, गेम फाइल पर ऐड नहीं की गई है। इसका मतलब गाइज आप लोगों को ये दोनों गन मिल सकती है OB39 के अपडेट में या फिर 40 के अपडेट में भी मिल सकती है। भाई गरेना वालों के ऊपर डिपेंड है, वो कभी भी आप लोगों को जो ईवो गन है वो दे सकते हैं। बाकी गाइज मैंने आप लोगों को OB38 की सारी जो इन्फॉर्मेशन थी वो बता दी। आप लोगों को कैसी लगी वीडियो आप लोग मुझे कमेंट में बताना। एंड गाइज ये तो थोड़ी ही अपडेट है, मैं आप लोगों को आने वाली वीडियो के अंदर और भी काफी कमाल कमाल की जो अपडेट्स है वो बताने वाला हूँ। सो चैनल गाइज आप लोग जरूर से सब्सक्राइब कर लेना एंड साथ ही साथ में बाजू वाला जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना, ताकि गाइज मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सो आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले। एंड ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी ये भी आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना। बाकी गाइज मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी ऐसी धमाकेदार न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।